दोस्तों, बढ़ती हुई उम्र के साथ जोड़ों में दर्द होना एक साधारण सी बात है। उम्र के साथ साथ हमारे शरीर में कैल्शियम भी कम होने लगता है। तो जोड़ों के दर्द के लिए आज आपके लिए एक ऐसी इफेक्टिव, ऐसी आसान सी रेमेडी लेकर आई हूँ दोस्तों, जिसके पहले बार के इस्तेमाल से ही आपको बहुत अंतर महसूस होगा। ज्वाइंट पेन से आपको आराम मिलेगा, चाहे घुटनों का दर्द हो, चाहे एड़ी का दर्द हो, चाहे आपके कमर का दर्द हो या आपके एल्बो का दर्द हो। कई बार हमें भारी चीज उठाने के कारण कलई में दर्द होता है, उससे भी राहत मिलेगी। तो सबसे पहले दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा ऑयल बनाना भी बताऊंगी, साथ ही साथ बताऊंगी कि जोड़ों के दर्द को तुरंत कैसे खत्म करें। वीडियो को पूरा एंड तक के आप लोग जरूर देखिएगा दोस्तों, बहुत सारी टिप्स शेयर करने वाली हूं आप लोगों के साथ। सबसे पहले यहां पर मैंने लिया है फेनुग्रीक सीड, मेथी। मेथी को खाएं भी, मेथी को लगाएं भी, इतना ज्यादा फायदेमंद है। मेथी का कंजप्शन, मेथी का एप्लीकेशन दोनों ही बहुत फायदेमंद है जोड़ों के दर्द के लिए। अगर आप चाहें ना दोस्तों तो आधा चम्मच मेथी को रोज एक गिलास पानी में रात भर भिगाएं। सुबह उठकर छान कर मेथी का पानी आप लोग पी लें। कई बीमारियां दूर होती हैं, चाहे डायबिटीज की बात करें, चाहे बढ़ते हुए वजन की बात करें, चाहे हाई ब्लड प्रेशर की बात करें, चाहे गठिया अर्थराइटिस की बात करें, मेथी का पानी इतना फायदेमंद है। साथ ही साथ मेथी को पानी में भिगाकर पीस कर लगाने से भी हमें हड्डियों के दर्द से आराम मिलता है। मेथी का तेल भी उतना फायदेमंद है। अगली चीज गार्लिक, लहसुन हम सबके किचन में होता है दोस्तों, और गार्लिक जो होता है ये भी गठिया, अर्थराइटिस, हड्डियों के दर्द, हड्डियों की सूजन, जोड़ों में जो हमारे तकलीफ होती है उसके लिए लहसुन का सेवन, लहसुन का एप्लीकेशन दोनों ही बहुत फायदेमंद है। वैसे आप चाहें तो एक कली लहसुन की रोज सुबह खाएं, खाली पेट खाएं, चाय कॉफी पीने के पहले खाएं। एक कली केवल, कच्ची कली को बारीक बारीक काट लें, जैसे दवाई खाते हैं, गोली खाते हैं ना, वैसे ही बारीक काट कर पानी के साथ आप लोग निगल सकते हैं गार्लिक को। तो आप एक लहसुन की कली जरूर खाएं, ऊपर से चाहें तो हल्का गुनगुना पानी पी लें। आप देखेंगे आपको हड्डियों के दर्द से, मांसपेशियों में जो ऐठन जकड़न होती है, सीढ़ियां उतरते चढ़ते समय जो हड्डियों से टक टक की आवाज आती है, बहुत राहत मिलेगी। तो बिना पैसा खर्च किए, कम पैसा खर्च करके भी हम बहुत आसानी से जॉइंट पेन से आराम पा सकते हैं, अपने कैल्शियम के स्तर को सुधार सकते हैं, अपने कैल्शियम के स्तर को बढ़ा सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों थोड़ा खान पान का हमें ध्यान रखना चाहिए। बहुत सी वीडियो शेयर किए हैं कैल्शियम वाली चीजें जिसमें होता है तिल, सेसमे सीड जरूर खाएं दोस्तों, आप लोग मखाना खाएं जिनमें कैल्शियम बहुत होता है। तो चलिए अब मैं बताती हूँ आपको एक ऐसा ऑयल। आप देखेंगे दोस्तों बाजार में तो तरह तरह के ऑयल मिलते हैं, पेन किलर के, दर्द के, दर्द निवारक तेल मिलते हैं, परंतु घर का बना हुआ जो ऑयल है ना दोस्तों इतना इफेक्टिव है। ये बहुत पुराना नुस्खा है दोस्तों, दादी नानी के समय का। वही चीज मैं शेयर कर रही हूँ जो मैंने सुनी है, देखी है, आजमाया हुआ नुस्खा है।
तो तीन चीजें आपको यहाँ लेना है, अजवाइन, कैरम सीड बोलते हैं, फेनुग्रीक सीड और गार्लिक, और साथ में लेना है एक तेल, वो है सरसों का तेल। आप सरसों के तेल की जगह यहाँ तिल का तेल भी ले सकते हैं, सेसमे सीड ऑयल भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो सबसे पहले जो मैंने सरसों का तेल लिया, करीब करीब एक कटोरी के करीब सरसों का तेल है। आप चाहें तो इस ऑयल को ज्यादा बनाकर स्टोर कर सकते हैं। पांच से छह कली लहसुन की डालें, छोटी कलियां हैं तो छह डालें, बड़ी कलियां हैं तो चार कलियां काफी हैं। आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच मेथी के बीज दिया है और गैस की फ्लेम को अब करते हैं हम स्लो, और बढ़िया अच्छा इस तेल को कड़का लेंगे, पका लेंगे हम। और पकाने के बाद आपको इस तेल को छानने की जरूरत नहीं है, आप बिना छाने ही डिब्बी में भर लें, किसी बॉटल में स्टोर करके रख लें। रोज रात को सोते समय इस तेल को लगाएं, या फिर अभी आगे वीडियो में बताऊंगी कि आप जब भी बैठें इसे लगाएं, उसके बाद कैसे सिकाई करना है ताकि आपको तुरंत ही आराम मिले। दोस्तों थोड़ी ठंडी चीजों से भी परहेज करें, कोशिश करें थोड़े गर्म भोजन ज्यादा करें, ठंडा खाना हमें नहीं खाना चाहिए, ठंडा फ्रीज का पानी नहीं पीना चाहिए। तो ऐसे छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखें तो बहुत अच्छे से हम अपनी कई चीजों को, कई बीमारियों को क्योर कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं लहसुन अच्छी तरह से पकने लगा है और इस तेल से बढ़िया अच्छी खुशबू आ रही है अजवाइन की और फेनुग्रीक सीड की, मेथी के बीजों की। और तेल पक चुका है, मेथी के बीज आपको दिख रहा है एकदम ब्राउन से हो चुके हैं। बस इतना ही हमें पकाना है और तेल को थोड़ा सा ठंडा कर लें, एक बॉटल में रख लें। वैसे कोशिश करें जब भी ये तेल को लगाएं हल्का सा गुनगुना लगाएं। अभी तो गर्म है तो मैं बता दूंगी एप्लीकेशन, परंतु मान लीजिए ठंड का मौसम है, बहुत ज्यादा तकलीफ है, इस तेल को थोड़ी देर धूप में रख दें। धूप की गर्माहट से थोड़ा ये गर्म हो जाएगा ना, जब हम लोग हल्के गुनगुने तेल से मालिश करते हैं ना और अच्छा रिजल्ट मिलता है। ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होता है, हमें हड्डियों की सूजन से, हड्डियों के दर्द से और नसों की कमजोरी से आराम मिलता है। कई बार हमारे पैरों के नीचे, घुटने के नीचे वेरिकोज वेन हो जाता, नसों का गुच्छा इकट्ठा हो जाता, बहुत तकलीफ होती है, नीली और बैंगनी रंग की नसें इकट्ठी हो जाती हैं। आप दबी हुई नस को ठीक करने, नसों की कमजोरी की जगह वेरिकोज वेन जहां पर है वहां पर भी इस ऑयल से मसाज कर सकते हैं। तो तेल बनकर तैयार है। अभी इसका एप्लीकेशन एंड में बताऊंगी दोस्तों, इसके पहले मैं बताती हूँ सिकाई करने। यहाँ मैंने लिया है चावल, आप चावल ले सकते हैं, आप गेहूं ले सकते हैं, जो अनाज होते हैं ना दोस्तों। तो अभी मैं इसकी पोटली बनाऊंगी, आपको एक कटोरी अनाज लेना, आपको ये मत सोचिए कि पूरा चावल खराब हो जाएगा मेरा, आप इस चावल को बाद में खाने में ले सकते हैं। हम इसे पका नहीं रहे हैं, इसे उबाल नहीं रहे हैं, बस ऐसे ही कच्चा चावल लेना है। इस चावल की हम बनाएंगे एक पोटली, जिससे कि आपको अपने जोड़ों के दर्द की सिकाई करना है। तो आप यहाँ पर गेहूं चावल ले सकते हैं दोस्तों, आप राई ले सकते हैं जिसे हम मस्टर्ड सीड कहते हैं, आप वो ले सकते हैं, आप मेथी के बीज भी ले सकते हैं पोटली बनाने के लिए। तो पोटली बनाने एक कॉटन का पतला कपड़ा लें, ताकि आप इस पोटली से अपने जगह पर जहां पर दर्द है वहां पर पहले तेल लगाएं, तेल की मालिश करें, फिर पोटली से आपको सिकाई करना है। मैंने चावल क्यों लिया है, जब चावल को मैं गर्म तवे के ऊपर रखूंगी ना, तो जो ग्रेन्स होते हैं वे लंबे समय तक हीट को अपने में एब्जॉर्ब करते हैं। जो अनाज होते हैं वे लंबे समय तक गर्मी को अपने में बनाकर रखते हैं, जल्दी ठंडे नहीं होते हैं, इसलिए मैंने यहाँ चावल का इस्तेमाल किया है। ऐसे ही आप गेहूं लेंगे ना, गेहूं भी एक बार आप गरम करेंगे, अभी देखिएगा कैसे गरम करती हूँ मैं, आप ये मत सोचिए कि ये चावल खराब होगा। ये पोटली पोटली बिल्कुल ढीली बनाएं ताकि आप आसानी से लगा सकें। कड़ी कड़ी पोटली होगी ना दोस्तों तो आपको चावल के दाने गड़ेंगे, इसलिए नरम पोटली बनाएं। थोड़ी सी ढीली पोटली बनाई है मैंने, फैली हुई बनाई है। और अब रखा है गैस पर तवा को गर्म होने। तो इस तेल को पहले लगा लें, उसके तवे को गर्म कर लें। इस पोटली को आपको तवे के ऊपर रखते जाना है। जब भी आपको जहां दर्द हो रहा है, आप करके तो देखें, पहले बार में ही आपको इतना आराम मिलेगा कि आप बोलेंगे वाह मुझे बड़ा अच्छा लगा। दिन में टाइम है तो दिन में कर लीजिए, रात को टाइम है तो और अच्छा है। गरम गरम सिकाई करेंगे और सो जाएंगे ना दोस्तों तो गर्माहट बनी रहेगी। ये देखिए, तो मैं आपको अप्लाई करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, कुछ इस तरह से आपको ऑयल लेते जाना है। और ये तेल अभी गर्म है दोस्तों, तो आपको ये हल्का गुनगुना तेल लगाएंगे ना, तुरंत ही अंतर महसूस होगा, आपको राहत मिलेगी। घुटने के पीछे का हिस्सा है ना दोस्तों, वहां हमारी नसें होती हैं, वहां पर तेल जरूर लगाएं, मसाज करें, पांच मिनट तक मालिश करें। फिर ये जो चावल की पोटली जिसे मैंने गरम तवे के ऊपर रखा है, उससे कम से कम तीन चार मिनट सिकाई जरूर करें। फिर कोई गरम कपड़ा या फिर कोई पुराना कॉटन का दुपट्टा लपेट लें ताकि आपके कपड़े खराब ना हो, आपके कपड़ों में कहीं भी ऑयल लगने ना पाए। ये देखें, इस तरह से आपको मालिश करना और गरम गरम पोटली आपको इतना अच्छा लगेगा दोस्तों। और चावल है, लंबे समय तक गरम बना रहेगा और नरमाहट से आपकी सिकाई भी हो जाएगी। जैसे आपको लगता है पोटली ठंडी हो गई, तवा रखा है गरम गरम पास में, फिर से आप पोटली को तवे पर रख दें तो बहुत अच्छी तरह से फिर से पोटली गर्म हो जाएगी। तो दोस्तों इसे जरूर ट्राई करें। वीडियो जरा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट जरूर करिएगा दोस्तों कि वीडियो कैसा लगा, आप लोगों को इंफॉर्मेशन कैसी लगी।